बच्चो आपके सामने सो सब प्रतिमिनट गति का डिक्रेशन दे रहा हूं Yes, start महाराष्ट के नासिक में आक्सीजन टेंकर के लीक होने के कारण आपूर्ती बादीत होने से 24 कोवीट मरीजों की दर्दनाक मोत जितनी दुखद है उतनी ही सर्मनाक भी जाच के आदेश हो गए हैं मौजों की भी गोशना कर दी गई है पर क्या ऐसे कर्मकान पहली बार हो रहे हैं पिछले एक साल में ही महाराष्ट वह गुजरात में सिर्फ कोवीट वाडों में आग लगने और आक्सिजन आपूर्ती से जुड़े कई हाथ से हो चुके हैं जिन में कई भवमुल्य जाने जा चुकी हैं ये हाथ से बताते हैं कि जीवन बचाने की जो उच्चितम साउधानी अस्पताल प्रभंदनों को बरतनी चाहिए उसमें लगातार चुक हो रही है नी संधे अस्पतालों पर अभी अभुतपूर डबाव है तमाम डॉक्टर, साहक करमचारी और प्रभंदन के लोग अपनी जान की बाजी लगा कर जन सेवा में जुटे हैं लेकिन एसी गटनाए इसलिए अधिक मरमाहन कर जाती हैं क्योंकि ये अस्वाभाविक मोते हैं ये मरीज जिन्दगी बचने की आस लिये जाकिर हुसेन अस्पताल आये थी कोरोना की दूसरी लहर भारत और भारतियों के धेरे की ही नहीं इनकी शमता की भी परिच्छा ले रही है तुनिया के कई तेस इस महमारी से जंग में कापी भेतर इस्तती में पहुँच गए हैं निसंदे इसमें उनकी सरकारों की संवेदंसील पहल ततपरता और नागरिक अनुसासन की बड़ी भूमिका है ताइबान, नुजिलेंड, आस्टेलिया जैसे देश तो मिसाल बनकर उबरे हैं इसराइल, UAE पूर्ण टिकाकरण के लक्ष के करीब है बलकि इसराइल के स्वास्त मंत्राले ने तो अनिवारतर मास्क पहनने के आदेश को भी वापस ले लिया है डेनमार्क, यूरोपी सेलानियों के लिये अपने बाडर खोलने की तयारी कर रहा है छोटी आबादी वाले देश होने के कारण इनकी उपलब्धियां कमतर नहीं आकी जानी चाहिए बलकि उनसे सबक सीखने की जरूरत है आज एक साल बाद भी हमारे लिए युद्धिस्तरी संगर्स की इस्तती क्यों इसे दोराने की न तो अब आवश्चक्ता बची है और नहीं यह इसका वक्त है अलबता हमने वेक्सिन कूट निती के जरिये जो छवी अरजित की है उसको बचाने की जरूरत है हम यह नजरंदार नहीं कर सकते की निजुलेंड ब्रिटिन के बाद मंगलवार को अमरिका ने भी अपने नागरिकों को सलह दी है की वे भारत की यात्रा से फिलहाल परहज बरतें यह कोई अनोनी बात नहीं है और इससे इन देशों के साथ हमारे द्विपक्षी संबंदों पर भी असर नहीं पड़ेगा लेकिन एसी खबरों का दुन्या में अच्छा संदेज भी नहीं जाता निसंदेर केंद्र और राज सरकारे मोजूदा गंभित इस्तती पर नियंत्रन के लिए हर मुमकिन कदम उठा रही हैं मगर अब भी कई मोर्चों पर भेतर समनवई और संजीदा पहल की जरूरत है जैसे दिल्ली में लागडाउन की गोशना और महराष्ट में इसकी आसंका के मद्दे नजर गरीबों मजदुरों का पलायन एक बार फिर सुरू हो चुका है हाला कि इस बार पिछले साल जैसी इस्तती नहीं है लेकिन तब भी एहत्याती उपायों की खोले आम अंदेखी हो रही है जो तिन लाग के करीब देनिक संक्रमन वाली इस्तती में चिंता की बात है सास की दंड से अधिक अब नागरिकों को भरोसे में लेकर ही हाला से उबरा जा सकता है कुम्ब का उधारन हमारे सामने है लेकिन तंत्र में नागरिकों के भरोसे की मजबूती के लिए हमें नासिक जिसी गटनाओं को रोकना होगा दुनिया के सामने भी एसी घटनाएं देश की अच्छी तश्वीर नहीं पेश करती है धन्यवाद